बिल्कुल। नरेंद्र, इस मंत्रिमंडल की बात की जाए, नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने भाजपा को बहुमत यहाँ पर स्पष्ट मिला 303 का। इसके बावजूद Shiv Sena समेत चार सहयोगी दल थे जिन्हें साथ लिया, मंत्रिमंडल में जगह दी, शामिल किया। इसे किस ढंग से सर आप देखते हैं?
सबको साथ लेके चलना चाहते हैं, जो मैंने आपसे पहले कहा। Shiv Sena वो बड़प्पन की निशानी है कि हम तो 303 है, हमें कुछ नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी सबको साथ लेके चलो। तो सभी दलों को, सभी गुटों को, सबको साथ लेके चलना चाहते हैं, ये उसी का एक्सपेरिमेंट है। और आने दिनों आने वाले दिनों में हो सकता है कुछ और लोग भी सरकार में जुड़ें, बियॉन्ड our imagination. आपका सवाल एक अधूरा था उसके अंदर कि चार लोग बड़े कौन होंगे, पांच लोग कौन होंगे। मैंने कहा था आपसे, एक Amit Shah होंगे, राजनाथ सिंह होंगे, सीतारमन होंगी, विदेश मंत्री होंगे, और एक जो पॉलिटिकल कैरेक्टर है बियॉन्ड ऑल these lines, वो स्मृति ईरानी, वो भी इस सत्ता ग्रुप के, कोर ग्रुप के आसपास मंडराएंगी कहीं ना कहीं।
Top five minister.
जी।
यस।
सर मेरा सवाल है, आखिर अहम वक्त पर नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू ने मोदी मंत्रिमंडल में शामिल नहीं होने का फैसला क्यों लिया?
जैसे मैंने कहा Shiv Sena लकी थी, नीतीश कुमार दूसरे लकी आदमी हैं, चुनाव हारते बीजेपी के साथ खड़े नहीं होते तो, लेकिन उन्होंने क्या किया, जिसे पॉलिटिकल लैंग्वेज में कहा जाता है, बीजेपी को जेडीयू ने ब्लैकमेल किया एक तरह से। वो इस बात पे अड़ गए कि हमें पिछली बार से ज़्यादा सीटें दी जाएं। पिछले चुनाव में उनको मिली थी दो सीटें नीतीश कुमार को, उनको मिली थी बाईस सीटें बीजेपी को। वो अड़े तो बीजेपी ने जीती सीटें छोड़ी नीतीश कुमार के लिए कि चलो सबको मनाओ, सबको साथ लेके चलो, क्यों बहुत श्योरिटी नहीं थी चुनाव जीतने की, मौका मत छोड़ो, कोई चांस मत लो। और अब आप देखिए सत्रह पे बीजेपी, सोलह पे जेडीयू खड़ा है, तो उनकी महत्वाकांक्षा बढ़ी और उन्होंने सोचा कि पहला चूंकि हमने जो बार्गेन है जीता था तो दूसरा बार्गेन भी जीतेंगे। लेकिन उन्हें देखना चाहिए कि सामने नरेंद्र मोदी है, सामने अमित शाह है, हर बार्गेन आप नहीं जीत सकते। वो नहीं माने, उन्होंने दो सीटें मांगी, उन्होंने कहा एक देंगे, उनका हम सरकार में नहीं आएंगे। अखबारों में छपी तो फिर घबराहट भी हुई जेडीयू में, क्यों आप जानते हैं ना नरेंद्र मोदी अमित शाह का एक डर भी है और ख़ास करके एक पॉलिटिकल खौफ भी रहता है लोगों में। तो उन्होंने तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस करी पटना में और ये बयान जारी दिया कि हम समर्थन वापस नहीं ले रहे हैं, हम सरकार के साथ हैं, भाजपा के खिलाफ नहीं है, लेकिन मंत्रिमंडल में नहीं आ रहे हैं। पर मेरा मानना है देर सवेर आ जाएंगे, कोई खास बात।